Lockdown के संदर्भ में इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे कैलिब्रेटेड क्लोजर, कि भाई ठीक है लॉकडाउन की ज़रूरत है और क्लोज किया जाना चाहिए टाइम टू टाइम पे, लेकिन ये जो हमारे क्लोज़र हैं, है ना, ये जो बंद करना है ये कैलिब्रेटेड होना चाहिए। कैलिब्रेटेड का मतलब होता है बहुत ही सोच विचार कर, परिस्थिति को देखते हुए, यानी कि लॉकडाउन तो लगाना है, क्लोज़र तो करना है, लेकिन वो जो क्लोज़र है ना वो बहुत ही कैलिब्रेटेड होना चाहिए। कैलिब्रेटेड का मतलब होता है बहुत ही सोचा समझा हुआ, परिस्थिति को देख के जब आप कदम उठाते हो ना तो उस कदम को बोला जाता है calibrated move. With no short road to universal vaccination. Universal vaccination का मतलब हुआ सार्वभौमिक टीकाकरण। तो विद नो शॉर्ट रोड कि भाई एडिटोरियल बोलता है कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि कोई छोटा रास्ता नज़र नहीं आ रहा, या छोटा रास्ता से मतलब है, शॉर्ट रोड से मतलब है कि भाई हमारे पास कुल मिला के वर्तमान समय में इतनी वैक्सीन उपलब्ध नहीं है कि हम सभी को, कि हम सभी को कि ये जो वैक्सीनेशन है ना इसको यूनिवर्सल रूप से सभी को उपलब्ध करा सकें, है ना, और इसका फ़िलहाल हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं है। तो क्या lockdown should be precise and painless. तो ऐसे हालातों में जो लॉकडाउन हम बार-बार लगा रहे हैं वो लॉकडाउन होना चाहिए बिल्कुल सटीक और दर्द रहित। भाई हमें कोशिश करनी चाहिए, यानी कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो है जो कि लॉकडाउन लगाती हैं, इन्हें कोशिश करनी चाहिए कि लॉकडाउन की जहां ज़रूरत है बिल्कुल वहीं लगाया जाए, सटीक तरीके से लगाया जाना चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए कि लॉकडाउन के दौरान कम से कम कष्ट हों, है ना, यानी कि एक तरीके से जो लोग बाग है ना उनको बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती है, तो उनका भी ध्यान रखना चाहिए। सेवरल स्टेट्स, कई राज्यों ने क्या किया है, हैव एक्सटेंडेड, एक्सटेंड का मतलब है और ज़्यादा विस्तारित कर देना, और ज़्यादा बढ़ा देना, the corona virus lockdowns beyond May 31, कि कई राज्यों ने कोरोना वायरस लॉकडाउन को 31 मई के बाद भी बढ़ा दिया है। वाइल, जबकि हम क्या देखते हैं, fresh cases appear to show a downward trend, जबकि एक और हम ये देखते हैं कि कोरोना वायरस के जो फ्रेश केस हैं, नए जो केस हैं, वो क्या प्रतीत होते हैं, ऐसा दिखाई पड़ता है हमें कि कोरोना वायरस के नए केसेस में कमी आ रही है, है ना। डाउनवर्ड ट्रेंड का मतलब है कि भाई उनमें कमी देखने को मिल रही है। But India's COVID nineteen battle lacks strategic focus, लेकिन भारत का जो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ युद्ध है, जो संघर्ष है, उसमें हमें कमी दिखाई देती है। किस चीज़ की? स्ट्रेटजिक फोकस, कि भाई हमारा एक तरीके से जो फोकस मतलब रणनीतिक फोकस की कमी दिखाई देती है हमें, है ना, कि भाई कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए बिल्कुल हमारे पास जो रणनीति होनी चाहिए ना, वो रणनीति नज़र नहीं आती है ना, वो रण, वह रणनीति की कमी दिखाई देती है। ऑल्दो, यद्यपि, अ सेसेशन, सेसेशन का मतलब होता है स्टॉपेज, है ना, किसी चीज़ का रुक जाना, है ना। A cessation of activity has been imposed, impose का मतलब होता है किसी चीज़ को थोपना, किसी चीज़ को बलपूर्वक लागू करना। यद्यपि A cessation of activity has been imposed, कि जो गतिविधि है, है ना, कि भाई उस गतिविधि को ज़बरदस्ती रोका गया है लॉकडाउन के माध्यम से। There is not much clarity, लेकिन there is not much clarity, लेकिन इस बात की ज़्यादा स्पष्टता नहीं है on the future threat from virus variant. देखो वायरस वेरिएंट का मतलब है वायरस के परिवर्तित रूप। भाई ये जो कोरोना वायरस है ना, धीरे धीरे इसके रूप जो है ना वो चेंज होते जा रहे हैं ना। तो यही एडिटोरियल कह रहा है कि भाई ठीक है, हमने इस लॉकडाउन के माध्यम से क्या किया है हमने कि ज़बरदस्ती कई जो गतिविधि है, है ना, उनको रोका है, लेकिन इस बात को लेकर कोई स्पष्टता नहीं है ऑन द फ्यूचर थ्रेट कि भाई आने वाले समय में जो खतरा हमें हो सकता है किस चीज़ से, वायरस के परिवर्तित रूपों से, इस बारे में कोई क्लैरिटी नहीं है। नोटेबली, उल्लेखनीय रूप से B dot one dot six seven one that now has three sub types. अब ये क्या है जो B dot one dot six one seven, ये है कोरोना वायरस का वेरिएंट, कोरोना वायरस का परिवर्तित रूप, और इसके भी, इसकी भी तीन कैटेगरी हैं, हैज़ थ्री सब टाइप्स है ना, इसके भी तीन और टाइप हैं, एंड द डोमिनेंट वन, और जो इसके तीन सब टाइप है ना उनमें जो बहुत ही ज़्यादा प्रभावी है, डोमिनेंट का मतलब होता है प्रभावी, वो है B dot one dot six seven one dot two. तो वही एडिटोरियल कह रहा है कि is estimated to be fifty percent more transmissible than other variants, variant of concern B dot one dot seven. तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि जो डोमिनेंट वेरिएंट है ये B dot one dot six one seven dot two, ये जो है इसके बारे में ऐसा आकलन किया जाता है कि ये पचास प्रतिशत ज़्यादा ट्रांसमिसिबल, ट्रांसमिसिबल का मतलब है कि भाई इसका संक्रमण जो है ना वो पचास प्रतिशत ज़्यादा होता है than other variant of concern, कि भाई अन्य जो वेरिएंट है ना हमारा, जैसे कि B dot one dot one dot seven है, इसके बजाय ये जो सिक्स वन सेवन टू वाला जो है ना ये ज़्यादा तीव्र गति से फैलता है। Neither is there a road map for vaccine availability है, न ही इस बात का हमारे पास नक्शा है। रोड मैप का मतलब है यहाँ एक तरीके से ब्लूप्रिंट होना है ना, कि भाई एक तरीके से आगे क्या करना चाहते हो आप, उसका पहले से आप के पास मामला क्लियर हो पूरा की पूरा। नाइदर देर, और ना हमारे पास रोड मैप है, ना हमारे पास ब्लूप्रिंट है फॉर वैक्सीन अवेलेबिलिटी अहेड, कि आगे आने वाले समय, अहेड मतलब आगे, कि भाई आगे आने वाले समय में वैक्सीन की उपलब्धता को लेकर हमारे पास कोई ब्लूप्रिंट नहीं है, कोई प्लान नहीं है। With direct imports by states, कि भाई जो डायरेक्ट है ना, इंपोर्ट का मतलब होता है आयात करना, With direct imports by states, कि भाई जो विभिन्न राज्य हैं उनके द्वारा अगर वैक्सीन को डायरेक्ट इंपोर्ट किया जाता है, hitting a road block. Hit a road block का मतलब होता है, मतलब एक तरीके से जो आप प्रोग्रेस करना चाहते हो ना उसमें कोई बाधा आ जाए। हिट अ रोड ब्लॉक, जैसे इसको आप इस तरह से समझो, आप अपनी गाड़ी लेके जा रहे हो और रोड के बीच में कोई ब्लॉक आ जाए आपके, ये आप गाड़ी लेके जा रहे थे और इसके बीच में आपके कोई ब्लॉक आ गया तो आपकी गाड़ी को दिक्कत आएगी ना। तो वही होता है हिट अ रोड ब्लॉक का मतलब है कि कोई ऐसी चीज़ जो आपको प्रोग्रेस करने से रोकती है। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि with direct imports by states hitting a road block, कि भाई राज्य अगर इस वैक्सीन को डायरेक्ट इंपोर्ट करते हैं ना तो उनके सामने कई परेशानियां आ रही हैं। एंड वैग अश्योरेंसेस, वैग का मतलब होता है अनक्लियर, है ना, अस्पष्ट। Assurances of a domestic ramp up, ramp up का मतलब होता है टू इंक्रीज समथिंग, किसी चीज़ को और बढ़ाना। तो इस बारे में, इस, इस संबंध में भी जो आश्वासन है वो अस्पष्ट है। किस संबंध में आश्वासन अस्पष्ट है? Of a domestic ramp up from July, कि भाई इस तरह की बात की जा रही है कि जुलाई से क्या किया जाएगा, घरेलू स्तर पर वैक्सीन को और बढ़ाया जाएगा, कि भाई घरेलू स्तर पर वैक्सीन के प्रोडक्शन को रैंप अप करने की बात की जा रही है, इंक्रीज करने की बात की जा रही है, इस तरह के आश्वासन दिए जा रहे हैं। तो इस आश्वासन को लेकर भी मतलब क्लैरिटी नहीं है, है ना। Substituting, substituting for firm commitments, देखो सब्सटीट्यूट का मतलब होता है प्रतिपूरक होना, है ना, की जगह लेना। For firm determine, firm for firm commitments, भाई होना क्या चाहिए था, फर्म का मतलब हो गया दृढ़, कमिटमेंट का मतलब है दृढ़ प्रतिबद्धता, है ना, दृढ़ निश्चय। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई एक तरीके से ठीक है, ये जो बात की जा रही है ना, ये जो आश्वासन दिया जा रहा है कि भाई जुलाई से हम कोशिश करेंगे कि घरेलू स्तर पर वैक्सीन के उत्पादन को बढ़ाया जा सके, है ना, लेकिन ये क्या है कि एक तरीके से सब्सटीट्यूट है, प्रतिपूरक है, है ना। इस तरह से क्या है कि आश्वासन तो दिया जा रहा है लेकिन आश्वासन में क्या है, प्रतिबद्धता झलकनी चाहिए, फर्म कमिटमेंट होना चाहिए। तो फर्म कमिटमेंट का प्रतिपूरक है ये, सब्सटीट्यूट है ये। Some states are unwisely taking the foot off the testing pedal. देखो इस ईडियम को समझना, take the foot off the pedal, क्या मतलब होता है इसका, take the foot off the pedal. देखो जैसे आप मान लो साइकिल चला रहे हो, अब साइकिल चलाते चलाते आप क्या पैडल मारना बंद कर दो, तो इसका मतलब क्या है, धीरे धीरे आप, इसका मतलब क्या हुआ कि आपने टेंशन लेना छोड़ दिया, आप बहुत ही रिलैक्स हो गए, तो क्या होगा, साइकिल रुक जाएगी। इसी तरह से समझो इस ईडियम को, take the foot off the pedal का मतलब होता है कि आप जो एफर्ट्स कर रहे हो उन एफर्ट्स में कमी कर देना, है ना, आराम से रिलैक्स हो जाना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि कुछ जो राज्य हैं वे इसको बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं कह सकते आप, वाइजली का मतलब होता है बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से। तो ये विवेकहीन, मतलब कुछ राज्य जो हैं वे विवेकहीन तरीके से क्या कर रहे हैं, अपने प्रयासों को उन्होंने कम कर दिया है, रिलैक्स हो गए हैं कई राज्य।
Making it that much harder, और इसके चलते और भी ज़्यादा वे कठिन बना रहे हैं किस चीज़ को, मेकिंग it बनाते हुए, दैट मच हार्डर वे और भी कठिन बना रहे हैं किस चीज़ को, to map the course of transmission. To map, to map का मतलब है कि भाई ये जो वायरस जा रहा है ना, इसका, इसका नक्शा तैयार करना। इसका नक्शा तैयार करने से मतलब है कि ये देखना कि भाई वायरस किस ओर से है ना, कितना फैल रहा है, किस क्षेत्र में इसका ज़्यादा प्रभाव है। Making it that much harder to map the course of transmission, तो और भी ज़्यादा राज्य जो हैं इस बात को और भी ज़्यादा मुश्किल बनाते हुए कि वायरस के संक्रमण का जो मार्ग है, है ना, इसको हम कैसे देखें। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो राज्य है ना, ये राज्य का ये जो एक्ट है, इसको आप मतलब बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं कह सकते हैं ना कि भाई वे जो है थोड़े से रिलैक्स मोड में आ गए हैं, कई राज्य है ना, और एक तरीके से कई रिलैक्स मोड में आ गए हैं और उन्होंने जो है कम एफर्ट वो कर रहे हैं कोरोना वायरस को लेकर। तो इसके चलते हो क्या गया है, इसके चलते ये हो रहा है कि कोरोना वायरस का जो संक्रमण है ना, वह और भी ज़्यादा मतलब डिफ़िकल्ट होता जा रहा है कि हम इसका, हम इसको देख पाएँ ठीक तरीके से कि हाँ भाई कोरोना वायरस की स्थिति क्या है। A miasma of confusion has come to pervade COVID nineteen policy. Miasma का मतलब होता है एक तरीके का खराब वातावरण, तो एक तरीके का कंफ्यूजन क्रिएट हुआ है, भ्रम का खराब वातावरण निर्मित हुआ है, है ना, भ्रम का खराब वातावरण जो है उसने घेर लिया है। परवेड का मतलब होता है व्याप्त हो जाना। कोविड नाइन्टीन पॉलिसी कि कोविड नाइन्टीन पॉलिसी जो है उसके चारों ओर एक तरीके का कंफ्यूजन का वातावरण जो है निर्मित हो गया है, यानी कि कोविड नाइन्टीन पॉलिसी जो है बिल्कुल स्पष्ट नहीं है। Where the centre no longer has an appetite for leadership. अब कोविड नाइन्टीन पॉलिसी के संदर्भ में हम क्या देखते हैं, जहां पर कि हमें क्या नजर आता है कि केंद्र सरकार जो है, है no longer has an appetite. Appetite का मतलब होता है भूख होना, भूख का मतलब होता है किसी चीज को करने की तीव्र इच्छा होना। Has an appetite for leadership. तो यही एडिटोरियल कह रहा है कि भाई केंद्र सरकार में है ना, हैज नो लॉन्गर, अब दिखाई नहीं देता है ना, केंद्र सरकार में भी ये नहीं दिखाई देता कि केंद्र सरकार में तीव्रता हमें दिखाई नहीं देती नेतृत्व करने की ना, यानी कि केंद्र सरकार इतनी ज़्यादा वो नहीं दिखाई देती हमें कि एक तरीके से दृढ़ संकल्पित कोरोना वायरस पॉलिसी को, लीडरशिप को लेकर। इवन इफ, भले ही, इट मीन्स, इसका मतलब शनिंग का मतलब है त्यागते हुए, रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर यूनिवर्सल वैक्सीनेशन, है ना, कि भले ही इसका मतलब ये हो कि भाई यूनिवर्सल वैक्सीनेशन की बात आती है तो ये केंद्र सरकार का दायित्व है ना, तो इसको भी त्यागते हुए यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई केंद्र सरकार में जो है ना एक तरीके से कोविड नाइन्टीन पॉलिसी को लेकर नेतृत्व करने की भूख नज़र नहीं आती, भले ही इसका मतलब ये हो कि भाई ये जो सार्वजनिक टीकाकरण है ना, इस जिम्मेदारी को त्यागना हो।
And the only tool available with states is a lockdown. और ऐसे हालातों में जो एकमात्र उपकरण राज्यों के पास है वो है लॉकडाउन का सहारा लेना। But as Tamil Nadu chief minister M K Stalin has point out, point out का मतलब होता है इस और इशारा करना, इंडिकेट करना। लेकिन बट एज, जैसा कि हम देखते हैं तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन जो हैं उन्होंने इस ओर इशारा किया है, उन्होंने इस ओर ध्यान दिलाया है। A lockdown does not provide a solution, कि एक लॉकडाउन जो है समाधान उपलब्ध नहीं कराता है ना, कि भाई लॉकडाउन जो है ना वो समस्या का समाधान नहीं है। And comes with its own economic side effect, और लॉकडाउन आता है लॉकडाउन के अपने स्वयं के its own economic side effect, कि लॉकडाउन अपने साइड इफेक्ट के साथ आता है ना, इसके प्रतिकूल प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं, खास करके आर्थिक प्रतिकूल प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं, अर्थव्यवस्था प्रभावित होती है लॉकडाउन से, है ना, कि भाई ये जिसको इकोनॉमिक साइड इफेक्ट्स है ना, ये क्या करते हैं economic side effect that hit the working class poor the hardest, कि भाई लॉकडाउन के चलते क्या होता है, काम करने वाले जो गरीब लोग हैं वे बहुत ज़्यादा इससे प्रभावित होते हैं, कि भाई सबसे ज़्यादा अगर प्रभाव पड़ता है लॉकडाउन का तो वो पड़ता है पुअर लोगों पे, है ना। The time has come for a pandemic policy reset, कि भाई अब समय आ गया है, पेंडेमिक का मतलब होता है वैश्विक महामारी, है ना, पॉलिसी रीसेट, रीसेट का मतलब है दोबारा से जो है हम सेट करें, दोबारा से निर्मित करें, कि अब समय आ गया है कि हम क्या करें कि ये जो वैश्विक महामारी है इसके, इससे जुड़ी हुई जो पॉलिसी है उसे दोबारा से जो है निर्मित करें। दैट रिफ्लेक्ट, है ना, मतलब दोबारा से पॉलिसी बनाए जो कि प्रदर्शित करे साइंटिफिक इंसाइट, मतलब दोबारा से हमें कोरोना वायरस को लेकर पॉलिसी बनानी चाहिए और उस पॉलिसी में प्रदर्शित होना चाहिए, है ना, कि उस पॉलिसी में हमें इस चीज़ की झलक दिखाई देनी चाहिए। साइंटिफिक इंसाइट, इंसाइट का मतलब होता है अंतर्दृष्टि, कि भाई आप नई पॉलिसी जो बनाना चाहते हो वह उसके आधार जो है वैज्ञानिक होना चाहिए ना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, वैज्ञानिक अंतर्दृष्टि अपनाना चाहिए उस पॉलिसी में। Encourage safe public behaviour through, और इस नई पॉलिसी में हमें क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए सेफ पब्लिक बिहेवियर। हमें इस पॉलिसी में प्रोत्साहित करना चाहिए कि पब्लिक जो है उसका आचरण बिल्कुल सुरक्षित हो, है ना, कि यानी कि वे पूरे की पूरे प्रोटोकॉल्स का पालन करें। थ्रू किसके माध्यम से, परसुएसिव कम्युनिकेशन। परसुएसिव का मतलब है लगातार आग्रहपूर्ण तरीके से, परसुएसिव का मतलब है आग्रहपूर्ण तरीके से कम्युनिकेशन, कि हमें क्या करना चाहिए, सरकार जो है उनको क्या करना चाहिए, लगातार पब्लिक से कम्युनिकेशन करना चाहिए, संवाद करना चाहिए और संवाद के माध्यम से बार-बार उनसे आग्रह करना चाहिए कि वे सेफ पब्लिक बिहेवियर मेंटेन करें। मॉनिटरिंग, निगरानी, एंड इम्पोर्टेंटली, और जो और भी ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है, इनकॉर्पोरेट, हम कोविड नाइन्टीन पॉलिसी में इस चीज़ को शामिल करें। किस चीज़ को, medical interventions of scale. Intervention का मतलब होता है हस्तक्षेप, कि हमारी जो कोविड नाइन्टीन पॉलिसी बने उसमें क्या होना चाहिए, बड़े स्तर पर चिकित्सकीय हस्तक्षेप का होना भी जरूरी। स्केल का मतलब है पैमाना, है ना, तो बड़े स्तर पर चिकित्सकीय हस्तक्षेप का होना जरूरी है, निगरानी होनी जरूरी है, लोगों को जो है प्रेरित किया जाना चाहिए सेफ पब्लिक बिहेवियर। इसके अलावा इस पॉलिसी में जो है साइंटिफिक तरीके से देखा जाना चाहिए। The medium term outlook does not point to a steep rise. Medium term का मतलब है भाई मध्य अवधि का जो नज़ारा है, है ना, आउटलुक का मतलब है नज़ारा। डज नॉट पॉइंट, वह इस ओर हमें, वह इस, इस चीज़ को प्रदर्शित नहीं करता, इस चीज़ को नहीं दिखाता। To a steep rise in vaccination, steep का मतलब है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा तीव्र, है ना। To a steep rise in vaccination by the end of the year, year कि भाई इस साल के अंत तक जो वैक्सीनेशन है, जो टीकाकरण है, उसमें तीव्र वृद्धि होगी, ऐसा हमें नज़र नहीं आता। वर्तमान के अगर हम नज़ारे को देखें तो हमें ऐसा नज़र नहीं आता कि वैक्सीनेशन में इस साल के अंत तक तीव्र वृद्धि हमें देखने को मिलेगी, ऐसा लगता नहीं है हमें। To cover most of the population, कि भाई ज़्यादातर जनसंख्या को हम वैक्सीनेशन के माध्यम से इस साल के अंत तक कवर कर सकें, है ना, ऐसा नज़र नहीं आता। मेकिंग इट इम्पेरेटिव, मेकिंग मतलब बनाते हुए, इम्पेरेटिव का मतलब है इम्पोर्टेंट, जरूरी, फॉर स्टेट्स। तो देखो एक बात क्लियर हो गई कि इस साल के अंत तक नज़र नहीं आता, इस साल के अंत तक हमें ऐसा नज़र नहीं आता कि हम सभी को टीकाकरण उपलब्ध करा सकते हैं। तो ये जो बात है राज्यों के लिए इस बात को इम्पोर्टेंट बना देती है, राज्यों के लिए इस बात को इम्पोर्टेंट बनाते हुए फॉर स्टेट्स टू प्रिपेयर, कि राज्य तैयार हो जाएं, तैयार रहें फॉर पोटेंशियल फ्यूचर सर्ज। सर्ज का मतलब होता है बढ़ोतरी, कि भाई राज्य इस पोटेंशियल का मतलब है संभावित। तो यह बात जो है इस बात को ज़रूरी बना देती है कि राज्य जो है तैयार रहें, आगे भविष्य में भी कोरोना वायरस के केसेस जो है हमें देखने को, संभावित रूप से कोरोना वायरस के केसेस हमें देखने को, ज़्यादा केसेस देखने को मिल सकते हैं, उनमें बढ़ोतरी हो सकती है। ऑल्दो यद्यपि क्लेम्स हैव बीन मेड, कि भाई इस तरह के दावे किए गए हैं, of a large volume of three vaccines, of a large volume का मतलब है मात्रा, of three vaccines becoming available between August December. भाई इस तरह के दावे भी किए, किए गए हैं, हैव बीन मेड, कि भाई ज़्यादा मात्रा में हमें तीन वैक्सीन्स जो हैं वे उपलब्ध होने जा रही हैं, है ना, वैक्सीन्स बिकमिंग अवेलेबल, कि भाई तीन वैक्सीन जो हैं वे उपलब्ध हो रही हैं अगस्त से दिसंबर मंथ के दौरान हमें तीन वैक्सीन्स उपलब्ध हो रही हैं, इस तरह का दावा किया गया है ना, इस तरह के दावे किए गए हैं।
लेकिन एडिटोरियल आगे बताता है the road to universal immunization is going to be long. लेकिन जो हमारा रास्ता है सार्वभौमिक प्रतिरक्षा प्रदान करने का, है ना, इम्यूनाइजेशन का मतलब है प्रतिरक्षा, कि हमारा जो रास्ता है सार्वभौमिक टीकाकरण का या लोगों को सार्वभौमिक प्रतिरक्षा प्रदान करने का जो हमारा रास्ता है is going to be long, ये अभी बहुत लंबा होने जा रहा है। यानी कि भले ही वैक्सीन उपलब्ध हो जाए लेकिन सभी का टीकाकरण करने में अभी काफ़ी लंबा वक्त लगने वाला है। The process is complicated by the finding in Britain, कि भाई ठीक है, ये जो एक तरीके से आप कह सकते हो वैक्सीन निर्मित की जा रही है, टीकाकरण किया जा रहा है, लेकिन सारी की सारी प्रोसेस जो है ना और भी ज़्यादा जटिल हो चुकी है, है ना। The process is complicated by the finding, finding का मतलब है कि भाई कुछ रिजल्ट हमारे सामने आए हैं, कुछ नतीजे हमारे सामने आए हैं ब्रिटेन में, कि ब्रिटेन में ये जो कोरोना वायरस से जुड़े हुई कुछ बातें हमारे सामने आई हैं, उसने हमारी प्रक्रिया को और भी जटिल बना दिया है। That it takes two doses, देखो ब्रिटेन ने अपनी फाइंडिंग में क्या पाया है, ब्रिटेन का कहना है कि that it takes two doses of Covishield for sixty percent protection against the dominant virus variant that is also found in India. Editorial कहता है कि ब्रिटेन ने ये पाया अपनी स्टडी में कि कोविशील्ड की दो डोज की ज़रूरत होती है जिसके माध्यम से आप साठ प्रतिशत सुरक्षा उपलब्ध करा सकते हो। किसके खिलाफ? डोमिनेंट वायरस का मतलब है प्रभावी वायरस, डोमिनेंट वायरस वेरिएंट, कि भाई कोरोना वायरस है उसके कई परिवर्तित रूप बन चुके हैं, तो उन कई परिवर्तित रूपों में जो प्रभावी परिवर्तित वायरस है उसके खिलाफ अगर हम प्रोटेक्शन चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि कोविशील्ड की दो डोज उपलब्ध कराई जाए। उसके बाद भी सिर्फ साठ प्रतिशत तक ही प्रोटेक्शन मिल सकता है हमें, है ना। और ध्यान देने वाली बात है कि ये जो डोमिनेंट वायरस वेरिएंट की हम बात कर रहे हैं that is also found in India, यह भारत में भी पाया जाता है। द सेकेंड डोज, अगर हम दूसरे डोज की बात करें, है ना, कि अगर ये जो दूसरा डोज दिया जाता है वैक्सीन का, देयरफॉर शुड बी एडमिनिस्टर्ड, एडमिनिस्टर का मतलब है यहाँ पे टू प्रोवाइड, है ना, उपलब्ध कराना, है ना, आफ्टर या डिस्ट्रीब्यूट भी कह सकते हो आप, after eight weeks not twelve to sixteen. भाई देखो एडिटोरियल कहता है कि कोरोना वायरस का जो प्रभावी परिवर्तित रूप है वो भारत में भी मौजूद है। ब्रिटेन का कहना है कि अगर आप चाहते हो कि जो डोमिनेंट कोरोना वायरस वेरिएंट है उसके खिलाफ लोगों को प्रोटेक्शन मिले, है ना, तो वो प्रोटेक्शन सिर्फ साठ प्रतिशत तक तब उपलब्ध हो सकता है जब आप कोविशील्ड की दोनों डोज उपलब्ध करा देते हो। तो इसीलिए एडिटोरियल कहता है कि जो दूसरी डोज हम उपलब्ध करा रहे हैं ना, वो प्रदान की जानी चाहिए, should be administered after eight week, आठ सप्ताह के बाद में। वर्तमान में हम क्या कर रहे हैं कि जो कोविशील्ड की दूसरी डोज है उसे बारह या सोलह वीक के बाद देते हैं, तो उसको ज़रूरत है कि एट वीक के भीतर भीतर दी जाए कोविशील्ड की दूसरी डोज।
What states can do immediately is to arrive at a good lockdown protocol. भाई राज्य क्या कर सकते हैं, कैन डू इमीडिएटली, भाई राज्य तुरंत रूप से क्या कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, वो ये है टू अराइव, वे पहुँचे, कहाँ पहुँचे, at a good lockdown protocol, कि राज्यों को तय करना चाहिए कि जो जो लॉकडाउन लगाया जाता है उससे जुड़े हुए जो नियम होते हैं, जो प्रोटोकॉल होते हैं, वे नियम मतलब संतुलित होने चाहिए। स्पेयरिंग का मतलब है छोड़ते हुए, बख्शते हुए, पीपल फ्रिक्वेंट शॉक्स, कि भाई जब आप बार बार लॉकडाउन लगाते हो ना और बिना कहे लगाते हो तो अचानक क्या है लोगों को झटके लगते हैं ना, तो ये जो एक तरीके से लोगों को ये जो झटके लगते हैं ना, इस इन झटकों को बख्शते हुए, इन झटकों को छोड़ते हुए राज्यों को डिसाइड करना चाहिए कि भाई अगर लॉकडाउन लगाना ज़रूरी है तो उसके कुछ प्रोटोकॉल होने चाहिए, कुछ नियम होने चाहिए ना, और वे नियम बिल्कुल संतुलित तरीके से बनाए जाने चाहिए। Tamil Nadu recent move to intensify the lockdown, Tamil Nadu ने अभी हाल ही में कदम उठाया है और उस कदम उठाते हुए तमिलनाडु ने क्या किया है, लॉकडाउन को और तीव्र कर दिया है। इंटेंसिफाई का मतलब होता है और ज़्यादा गहन बना देना किसी चीज़ को, है ना, और ज़्यादा आप कह सकते हो कि इंक्रीज कर देना उसकी इंटेंसिटी। एंड इनएक्सप्लिकेबली, अब देखो तमिलनाडु ने क्या किया, अभी हाल ही में लॉकडाउन की तीव्रता को बढ़ा दिया। इनएक्सप्लिकेबली, इनएक्सप्लिकेबली का मतलब है जिसे समझाया ना जा सके। Allow even jewellery and clothing shops to open for a day before that. Editorial कहता है कि ठीक है, अभी हाल ही में तमिलनाडु ने लॉकडाउन फिर से तीव्र कर दिया, लेकिन उसके पहले अब इस बात को समझाया भी नहीं जा सकता कि क्यों तमिलनाडु ने ऐसा किया। अलाउ इवन, यहाँ तक कि तमिलनाडु ने जो एक तरीके से आपके गहनों की शॉप है, कपड़ों की शॉप है, उनको उनको ओपन करने के लिए कह रखा था, है ना, to open for a day before that, to open for a day before that. तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो लॉकडाउन लगाया, लॉकडाउन को तीव्र किया, उसके, है ना, उसके पहले ज्वेलरी की शॉप को या क्लोथिंग की शॉप को खोला गया है ना, बिफोर दैट, उसके पहले ना, लेड टू, ये लेड टू का मतलब है ये कारण बना, मैसिव का मतलब है बहुत ही ज़बरदस्त क्राउडिंग, है ना। तो भाई देखो तमिलनाडु ने क्या किया, लॉकडाउन को इंटेंसिफाई किया, लेकिन लॉकडाउन को इंटेंसिफाई करने से पहले तमिलनाडु ने कपड़ों की जो दुकानें हैं, ज्वेलरी की जो दुकानें हैं, उनको खुला रहना अलाउ किया है ना इस लॉकडाउन के पहले। तो ये कारण बना किस चीज़ का, ज़बरदस्त भीड़ के होने का। ट्रिगर्ड, ट्रिगर्ड का मतलब है शुरुआत होना, बाय इंड्यूस का मतलब है प्रेरित करना, डिमांड, बाय इंड्यूस्ड डिमांड। तो यही एडिटोरियल कहता है कि भाई क्यों भीड़ इकट्ठी हुई, भीड़ इकट्ठी हुई इसलिए क्योंकि कई दिनों से लॉकडाउन जूझ, कई कई दिनों से पब्लिक जो है लगातार लॉकडाउन को झेलती आ रही है। तो जब ये ज्वेलरी की शॉप खुली, क्लोथिंग की शॉप खुली, इसके चलते क्या हुआ, ज़बरदस्त भीड़ इकट्ठी हुई और इस ज़बरदस्त भीड़ का कारण था ट्रिगर्ड, इस ज़बरदस्त भीड़ की शुरुआत हुई बाय इंड्यूस्ड डिमांड, कि भाई एक तरीके से डिमांड पैदा हो गई थी, है ना, कई दिनों से चल रहा था ना, है ना। तो वो इंड्यूस का मतलब है किसी चीज़ को प्रेरित कर देना ना, कि भाई एक तरीके से इंड्यूस डिमांड का मतलब है डिमांड जो है बन, बनी हुई थी काफ़ी लंबे समय से, लोग बाग खरीद नहीं पा रहे थे, तो जब आपने इन दुकानों को खोल दिया तो लोग बाग उमड़ पड़े। क्लियरली, निश्चित रूप से, measures to shut down everyday activity lead to fear and panic, कि भाई मेजर्स का मतलब है यहाँ पे उपाय, shut down, to shut down everyday activity, कि रोजमर्रा की जो गतिविधि होती है उसे बंद करने के लिए जो उपाय किए जाते हैं वे कारण बनते हैं, lead to fear and panic, वे डर का कारण बनते हैं और घबराहट का कारण बनते हैं। देखो ये जो लीड लिखा हुआ है ना, एल ई ए डी, मैं क्या बता रहा हूँ आपको, लीड का मतलब कारण बनना है ना, कारण बनते हैं। लीड का मतलब है वे हमें इस दिशा में ले जाते हैं। देखो लीड से ही तो बना है लीडर। लीडर का क्या काम क्या होता है, नेतृत्व करना है ना। नेतृत्व करने का मतलब है आपको किसी दिशा में ले जाना, किसी दिशा में ले जाने का कारण बनना। तो लीडर से ही बना हुआ है लीड, है ना। तो लीड का मतलब यही है किसी पर्टिकुलर दिशा में ले जाना है ना, या फिर कारण बनना है ना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई एवरीडे एक्टिविटीज जो होती हैं उनको बंद करने के जो भी उपाय अपनाए जाते हैं वे हमें डर की ओर और घबराहट की ओर ले जाते हैं, या फिर वे डर और घबराहट के कारण बनते हैं। एंड लीव, और ये जो उपाय होते हैं एवरीडे एक्टिविटी को बंद करने के, वे छोड़ देते हैं। Less and leave less affluent section, less affluent का मतलब होता है संपन्न, है ना, प्रॉस्परस, रिच, कि भाई जो एक तरीके से संपन्न तबके हैं, है ना, जो कम संपन्न लोग हैं। लेस अफ्लुएंट सेक्शन का मतलब हुआ कि जो कम संपन्न लोग हैं, जो डिसेबल्ड हैं, जो अक्षम लोग हैं, या फिर जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, काम करने वाले लोग हैं जो एक जगह से दूसरी जगह आके काम कर रहे हैं, एंड मैनी सिंगल इंडिविजुअल्स, और इसके अलावा जो कई बेचारे अकेले रहने वाले लोग हैं ना, जैसे कोई महिला अकेली रह रही है या कोई व्यक्ति अकेला रह रहा है, अनेबल टू कॉप, तो इस तरह के लॉकडाउन जो है उन्हें इस हालत में छोड़ देते हैं लॉकडाउन ने कि वे उन परिस्थितियों का सामना नहीं कर पाते। कॉप का मतलब होता है किसी परिस्थिति का सामना कर पाना, है ना। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि इस तरह के जो रोज़मर्रा की गतिविधियों से जुड़े हुए जो उपाय किए जाते हैं, जो लॉकडाउन लगाए जाते हैं, उनके चलते क्या होता है, कम संपन्न लोग जो हैं, डिसेबल्ड लोग जो हैं, माइग्रेंट वर्कर्स जो हैं, या फिर आप कह सकते हो कि जो सिंगल इंडिविजुअल्स हैं, ये ऐसे लॉकडाउन का सामना नहीं कर पाते, यानी इन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ती है। The golden mean would be, golden mean का मतलब है स्वर्णिम मार्ग, कि भाई फिर रास्ता क्या होना चाहिए, करें क्या हम, है ना। तो ये एडिटोरियल कह रहा है कि भाई बीच का रास्ता या फिर एक स्वर्णिम रास्ता होगा, वुड बी, वो क्या होगा, would be to shut all non essential shops, कि हम बंद कर दें जो सारी की सारी गैर जरूरी दुकानें हैं, उन गैर जरूरी दुकानों को बंद कर दें लॉकडाउन के दौरान। एनकरेज, और हम प्रोत्साहित करें किस चीज़ को, रिमोट ट्रांजैक्शन। रिमोट ट्रांजैक्शन का मतलब है दूरस्थ, कि भाई ये जो लेन देन किया जाता है ना उसको दूरस्थ तरीके से किया जाए, मतलब जितना हो सके उतना हम क्या करें, डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा दें, है ना, जितना हो सकता है।
ओपन स्ट्रीट सेल्स, कि क्या किया जाना चाहिए, इन चीज़ों को बड़ा बढ़ावा दिया जाना चाहिए कि भाई जो एक तरीके से अभी क्या करना पड़ता है, लोगों को दुकानों तक जाना पड़ता है, है ना, अपनी चीज़ें खरीदने के लिए। लेकिन लॉकडाउन के लॉकडाउन में हम क्या करें, स्ट्रीट सेल, है ना, कि भाई गलियों में जो है लोगों को सामान उपलब्ध कराएं। एंड होम डिलीवरीज, है ना, भाई ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों की हम लोगों को होम डिलीवरी उपलब्ध कराएं ना। इसके चलते क्या होगा, जो वस्तु ग्राहक को चाहिए वो उसे उसके घर पे मिल जाए, बाजार ना आना पड़े। एक्टिवली मॉनिटर, इसके अलावा और हमें क्या करना चाहिए, मतलब बहुत ही सक्रिय रूप से निगरानी करनी चाहिए। Actively monitor compliance with COVID nineteen protocol, कि कोविड नाइन्टीन से जुड़े हुए जो प्रोटोकॉल्स हैं, कोविड नाइन्टीन से जुड़े हुए जो रूल्स हैं, उनका अनुपालन, कॉम्प्लियंस का मतलब होता है फॉलो, अनुपालन करना किसी चीज़ का, है ना। इन पब्लिक प्लेसेस, है ना, कि भाई जो सार्वजनिक स्थान है वहाँ पे कोविड नाइन्टीन से जुड़े हुए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनका पालन करें, और उनका पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है इसकी निगरानी करें। And vaccinate workers in services, इसके अलावा सेवा क्षेत्र में जो लोग बाग लगे हुए हैं, है ना, कहीं भी क्षेत्र में लोग बाग सेवा दे रहे हैं तो वहाँ भीड़ होती है ना, उनको जल्द से जल्द वैक्सीनेट किया जाए, उनका टीकाकरण किया जाए। And vaccinate workers in services including, including domestic workers, है ना। एडिटोरियल कहता है कि भाई घरेलू जो एक तरीके से डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, है ना, उनको प्रायोरिटी दी जानी चाहिए ना, उनको प्राथमिकता दी जानी चाहिए। कुल मिला के सर्विस क्षेत्र में जो भी लोग बाग लगे हुए हैं, काम करने वाले लोग हैं, उनका टीकाकरण किया जाए और जो घरेलू वर्कर्स हैं, है ना, उनको प्राथमिकता दी जाए। Free food distribution must be a central feature, feature का मतलब है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लॉकडाउन्स, कि जो लॉकडाउन का प्रयोग हमारे द्वारा किया जाता है उसमें फ्री फूड डिस्ट्रीब्यूशन की लोगों को मुफ्त भोजन वितरण, लोगों को मुफ्त भोजन वितरण करना है ना, मस्ट बी जरूर होना चाहिए a central feature of lockdown. Central feature का मतलब है मुख्य क्वालिटी, कि भाई जो भी लॉकडाउन्स हम लगाते हैं उन लॉकडाउन्स की मुख्य क्वालिटी होना चाहिए कि भाई जिनको मतलब जो बहुत ही ज़्यादा गरीब लोग हैं उनको फ्री फूड डिस्ट्रीब्यूट किया जाए।